तो फ्रेंड्स, आज की वैकेंसी निकाली गई है national projects construction corporation limited में और ये बहुत ही अच्छा मौका है सिविल इंजीनियर्स वालों के लिए, क्योंकि यहाँ पे ना तो आपका एग्जाम होने वाला है, ना आपको कोई फीस पेमेंट करना है यहाँ पे, क्योंकि ये एक पूरी तरीके से Walk-In Interview है। आपको डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए जाना होगा npcc के ऑफिस में। मैं सारा चीज़ डिटेल में आप लोगों को बताऊंगा, कितनी वैकेंसी है, क्या सैलरी आपको मिलने वाला है, क्या क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है, पूरा डिटेल में सब चीज़ बताऊंगा। वॉक इन में आपको कैसे जाना है, क्या लेके जाना है, क्या लेके नहीं जाना है, सारा चीज़ डिटेल में बताऊंगा। वीडियो को एंड तक देखिएगा। Walk-In Interview है, बहुत दिन से Walk-In Interview का वीडियो नहीं आया था, लेकिन ये सिविल इंजीनियर्स वालों के लिए Walk-In Interview है और आपको साइट पे काम करने का मौका मिलेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम करने का मौका मिलेगा। तो आप लोग सभी जानते हो npcc एक पीएसयू है और यहाँ पे अगर आपका हो जाता है तो बहुत अच्छा आपका लाइफ बन सकता है। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, बस यही बताना है कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं एवरीडे सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड जॉब की वैकेंसी, चाहे वो प्राइवेट की हो गई चाहे वो गवर्नमेंट की हो गई, मैं लेके आता रहता हूं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि आपसे कोई भी डिटेल मिस ना हो जाए। ठीक है, तो सबसे पहले आपको आना है npcc के Official Website पे। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देखिए आपको लिंक मिल जाएगा Official Website का, जहां पे क्लिक करके आप डायरेक्ट इसी वेबसाइट पे आ सकते हो। साथ में आपको Official Notification का भी लिंक मैंने प्रोवाइड कर दिया है, आप उस पर क्लिक करके डायरेक्ट उस नोटिफिकेशन को खोल सकते हो। ठीक है, वो आप लोग की सुविधा के लिए मैंने कर दिया है ताकि आप लोग फ्रॉड से बचो। बस अब आपको आना है यहाँ पे npcc.gov.in। इस पे जैसे आप आओगे, यहाँ पे देखना आप लेफ्ट साइड में यहाँ पे करियर का ऑप्शन है, इस करियर पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप करियर पे क्लिक करोगे, यहाँ पे देखना लिखा हुआ है recruitment of site engineers and assistant. ठीक है, तो साइट इंजीनियर्स वालों के लिए इसी में आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ना, आपके सामने एक फाइल खुल जाएगा। तो ये मैं ऑलरेडी यहाँ पे खोल के रखा हूँ और मैंने हाईलाइट करके रखा हूँ वो सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको पता होने चाहिए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आपको समझाता हूँ सारा चीज। तो ये जो Walk-In Interview आपका होने वाला है, ये national projects construction corporation limited NPCC में होने वाली है, जो कि एक पीएसयू है, आप लोग सभी जानते हो। और ये इंटरव्यू अगर आपका क्लियर हो जाता है तो आप बहुत लकी होगे, क्योंकि बहुत अच्छा सैलरी यहाँ पे मिलेगा। साथ में पीएसयू के अंडर अगर काम करते हो ना तो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलता है कहीं अगर आप कहीं और जाओगे वहां से तो। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे टोटल जो वैकेंसी है वो दो साइट इंजीनियर्स के लिए है, जो कि सिविल वाले होने चाहिए। अब यहाँ पे दो वैकेंसी देख के आप यहाँ से चले जाओगे तो ये आपका लॉस होगा। क्यों आपका लॉस होगा? क्योंकि ऐसा ही सब सोचते हैं। कम वैकेंसी देख के आप लोग बैक कर जाते हो कि कम वैकेंसी है, नहीं जाना यहाँ पे, ऐसे ही सब सोचने लगते हैं। और जब सब सोचने लगते हैं तो कोई नहीं जाता, बहुत ही लिमिटेड स्टूडेंट्स जाते हैं और यहाँ पे आपका चांसेस बढ़ जाता है उल्टा।
ये नहीं कि घट जाता है, उल्टा बढ़ जाता है। तो फ्री का है यार, वॉक इन इंटरव्यू है, जाके देख के आओ, नहीं होगा तो नहीं होगा, लेकिन जाओगे तो एक एक्सपीरियंस गैदर करोगे कि हाँ इंटरव्यू में पूछा क्या जाता है। NPCC का इंटरव्यू है तो बहुत अच्छा होने वाला है, वहां से बहुत कुछ नया सीखोगे। और अगर आप फ्रेशर हो तो पक्का जाना, क्योंकि आप लोग के लिए सीखने के लिए यहाँ पे बहुत कुछ है। तो यहाँ पे फ्रेशर्स भी एलिजिबल है। वॉक इन इंटरव्यू में जल्दी फ्रेशर्स एलिजिबल नहीं रहते हैं, यहाँ पे फ्रेशर्स भी एलिजिबल है, एक्सपीरियंस भी एलिजिबल है। तो सभी जाना, जो फ्रेशर्स है वो भी जाना, जो एक्सपीरियंस है वो भी जाना, ठीक है। तो दो नंबर यहाँ पे साइट इंजीनियर का जॉब है, आपको साइट पे काम करनी पड़ेगी यहाँ पे। तो ये जो वॉक इन इंटरव्यू ये होने कहाँ पे वाला है, तो ये आपका होगा इस एड्रेस पे। ये एड्रेस आप देख लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, डाउनलोड करके यहाँ से देख सकते हो। Zonal manager NPCC limited, house number thirty one, Harish Thakur road, Krishna Nagar, Agartala, Tripura, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये इंटरव्यू होने वाला है, इसी ऑफिस में आपका होने वाला है। सबसे पहले हम लोग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखते हैं। तो जो बीई बीटेक वाले हैं सिविल में, वो इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो जो डिप्लोमा वाले हैं उनके लिए यहाँ पे वैकेंसी नहीं है, लेकिन हाँ जो डिप्लोमा करके बीटेक किए हुए हो वो बीटेक के तौर पे यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। तो निराश होकर मत जाइए, क्योंकि कभी डिप्लोमा के लिए वैकेंसी आती है तो कभी बीटेक के लिए आती है। जब बीटेक के लिए आती है तब डिप्लोमा वाले मायूस हो जाते हैं, लेकिन मायूस नहीं होना है, आपको हेल्प करना है। ये वीडियो बीई बीटेक वालों के लिए है तो उन लोग तक शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो आप लोग जा सकते हैं, वीडियो को लाइक करके जरूर जाइएगा। तो जो बीई बीटेक वाले हैं सिविल में या इलेक्ट्रिकल में, उन लोग को एमएस ऑफिस और ऑटोकैड का नॉलेज होना चाहिए, उन लोग को प्रेफरेंस दिया जाएगा। लेकिन अगर किसी को नहीं आता है तो भी आप इंटरव्यू देने जाओ, क्योंकि ये प्रेफरेंस है, जरूरी नहीं है कि आपका आना ही चाहिए। जा सकते हो, देखो इंटरव्यू कैसा होता है। और अगर आप फ्रेशर हो तो आपको पक्का जाना चाहिए। जो सैलरी यहाँ पे मिलेगी वो 27,000 पर मंथ आपको मिलेगा यहाँ पे, और ये कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस है, एक साल का कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये जॉब आपका होने वाला है। लेकिन NPCC का एक अच्छा काम क्या है ना कि जब उन लोग के पास काम रहती है और जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वो लेते हैं उसको वो एक्सटेंड करते आते हैं करते आते हैं जब तक उन लोगों के पास काम रहता है। और ये पीएसयू है तो इनके पास काम अक्सर रहता ही है। तो ऐसा नहीं है कि ये एक साल में आपका खत्म हो जाएगा। यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि अगर आगे काम रहती है तो उसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके साथ आपको और भी सारे पर्क्स आपको मिलेंगे, जैसे आपका प्रोविडेंट फंड हो गया वो 12% के हिसाब से कटेगा आपका बेसिक का। उसके बाद मेडिकल अलाउंस है जो कि बारह सौ पचास रुपये आपके मंथली बेसिस पे कटेगा। तो देखा जाए तो ये लगभग आपका इकतीस बत्तीस हजार रुपया हो जाएगा मंथली आपका। लेकिन पैसा मत देखो, इंटरव्यू जाकर जरूर देना। चलिए आगे देख लेते हैं एज लिमिट की क्राइटेरिया की। तो एज आपका 35 ईयर्स से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 35 ईयर्स तक है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। एक बात मैं यहाँ पे बता दूं कि जो फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट है वो इसको अप्लाई नहीं कर सकते, लेकिन जो जस्ट फाइनल ईयर से कंप्लीट करके आपके पास रिजल्ट आ चुका है आपका, तो ही आप इसको अप्लाई कर सकते हो। डिप्लोमा वाले अगर आप बीटेक किए हुए हो या जिलेट के थ्रू आप तीन साल का बीटेक बाद में जाकर किए हो तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। आपका रिजल्ट आपके पास होना चाहिए और आप बीटेक के बलबूते इसको अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई मतलब ये वॉक इन होने वाला है, आपको जाना पड़ेगा वहां पे।
अब देखिए ये Walk-In Interview किस दिन है, तो ये Walk-In Interview आपका सात एक दो हज़ार इक्कीस मतलब सेवेंथ जनवरी को ये आपका होने वाला है। अगर जितने भी क्राइटेरिया मैंने आपको ऊपर बताया वो सब अगर आप मैच करता है आपके साथ, तो अपने सारे डॉक्यूमेंट्स का एक एक कॉपी ले आना, साथ में ओरिजिनल कॉपीज भी सारा ले आना, ठीक है। जितने भी ओरिजिनल और अटेस्टेड कॉपीज है वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं वहाँ पे सात एक दो हज़ार इक्कीस को, और आपको एक फॉर्म भर के ले जाना होगा, वो मैं फॉर्म अभी आपको दिखा दूंगा, आपको उसका प्रिंट लेके उसको भर के उसको ले जाना है। तो ये वॉक इन आपका seven one two thousand twenty one मतलब सेवेंथ जनवरी को होने वाला है। तो ये वो फॉर्म है जो आपको भर के ले जाना है, ठीक है। इसका प्रिंट आउट ले लीजिएगा और इसको सारा पूरा फॉर्म फिलअप करके फिर वहां पे जाइएगा, ठीक है। तो ये देख लीजिए नॉर्मल सा फॉर्म है जो आप अक्सर भरते हो, एक डिक्लेरेशन है यहाँ पे, अपना साइन करके डेट प्लेस सारा डाल देना। तो अगर आप दूसरे स्टेट से हो तो भी जा सकते हो, अगर तल्ला त्रिपुरा से हो तो, तो जाना ही एकदम नहीं रोकना है, क्योंकि ऐसा मौका बार बार नहीं मिलेगा। और डायरेक्ट इंटरव्यू है यार, कोई ना एग्जाम है ना कोई फीस है, तो बहुत अच्छा मौका है आप लोग के लिए, जाना जरूर आप लोग। वीडियो और पसंद आई हो और ऐसे ही walk in interviews, private jobs, government jobs के वीडियोस चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, क्योंकि मैं एवरीडे एक सिविल इंजीनियरिंग जॉब तो मैं डालता ही डालता हूँ आप लोगों के लिए, ताकि आप लोग की हेल्प हो सके। बहुत कोई क्या बोलते हैं कि सर आप एक वैकेंसी दो वैकेंसी का जो वीडियो है वो मत डाला करो, तो मैं क्यों ना डाला करूं? वो अगर मैं एक वीडियो बनाता हूं उसको अगर दस हज़ार आदमी देखता भी है, उसमें से अगर एक बंदा का जॉब हो जाता है मान लीजिए, तो मेरे लिए वो वीडियो बनाना सफल हो गया। तो मेरा काम है बताना, अगर एक पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली है तो मैं क्यों नहीं बताऊंगा। जो सीरियस वाले बंदे हैं वो उसको सीरियसली लेते हैं, अप्लाई भी करते हैं, हो भी जाता है बहुत कोई का, ठीक है। तो मैं तो वीडियो बनाऊंगा, चाहे वो एक वैकेंसी का निकले या दो वैकेंसी का, बाकी का आपके ऊपर है, आप लोग उसको कैसे लेते हो। तो फ्रेंड्स अब आपको क्या करना है, आपको जाना है NPCC के इस Official Website पे और इसी लिंक पे आना है। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, आपको इस पे जैसे आप क्लिक करोगे ना, ये वाला पेज खुल जाएगा नोटिफिकेशन का, इसी का आपको प्रिंट आउट लेना है और इसी के नीचे में आपका ये फॉर्म भी है जो आपको भर के Walk-In Interview के डेट को ले जाना है। समझ में आ गया। और ये इंटरव्यू आपका कहाँ पे होने वाला है तो ये देख लीजिए, ये एड्रेस है, ये इसी एड्रेस पे आपका ये इंटरव्यू होगा। तो आज के वीडियो में इतना ही था, नेक्स्ट वीडियो में फिर कुछ लेके आऊंगा आप लोगों के लिए। तब तक के लिए बाय, टाटा, जय हिंद।